हेलो दोस्तों, RK MixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए ipl के इक्यावनवें मैच में जो कि Delhi Capitals और मुंबई इंडियंस के बीच में खेला गया। दोस्तों, इस मैच में मुंबई इंडियंस ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और Delhi Capitals के सामने बल्लेबाजी का न्योता दिया और उनका ये फैसला सही भी साबित हुआ, क्योंकि मुंबई इंडियंस ने आज ये मैच बड़ी ही आसानी से अपने नाम कर लिया और ये मैच नौ विकेटों से जीत गए। दोस्तों, ये एक लो स्कोरिंग मैच था। अब मैं आपको इस पूरे मैच के बारे में बताता हूँ कि क्या-क्या हुआ। दोस्तों दोस्तों जैसा कि टॉस हारने के बाद दिल्ली कैपिटल्स पहले बल्लेबाजी करने पिच पर उतरी तो उनकी शुरुआत काफ़ी बेकार रही। उनका ना तो वो रन बना पाए और जो विकेटें थी एक के बाद एक गिरती चली गई और मुंबई इंडियंस की बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही। दोस्तों आज आ, दोस्तों आज जब Delhi Capitals की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए पिच पर आई तो उनका पहला विकेट Delhi Capitals के कुल स्कोर एक रन पर ही गिर गया, जो कि शिखर धवन के रूप में था। दोस्तों, शिखर धवन ने आउट होने से पहले दो गेंदें खेली और बिना कोई रन बनाए आउट हो गए और उनका विकेट बोल्ट ने ले ली, ने लिया। उसके बाद Delhi Capitals का दूसरा विकेट Delhi Capitals के कुल स्कोर पंद्रह रन पर गिरा, जो कि पृथ्वी शाह के रूप में था। दोस्तों, पृथ्वी शाह ने आउट होने से पहले ग्यारह गेंदें खेली, दस रन बनाए और दो चौके लगाए। इनका विकेट भी बोल्ट ने ही लिया। इसके बाद Delhi Capitals का तीसरा विकेट Delhi Capitals के कुल स्कोर पचास रन पर गिरा, जो कि श्रेयस अय्यर के रूप में था। दोस्तों, अय्यर ने एक कप्तानी वाली पारी जरूर खेलने की कोशिश की, लेकिन वो उसको भुना नहीं सके और वो उनतीस गेंदों पर पच्चीस रन बनाकर आउट हो गए। उन्होंने अपनी पारी में एक चौका और एक छक्का लगाया और उनका विकेट राहुल चहर ने लिया। दोस्तों, आप आज Delhi Capitals की इतनी ख़राब बैटिंग के बारे में ऐसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो आज के Delhi Capitals की तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले थे वो थे श्रेयस अय्यर, उन्होंने पच्चीस रन बनाए थे। उसके बाद Delhi Capitals का जो चौथा विकेट था वो Delhi Capitals के कुल स्कोर सत्तावन रन पर गिरा स्टोइनस के रूप में। दोस्तों, स्टोइनस ने आउट होने से पहले तीन गेंदें खेली और दो रन बनाए बिना कोई चौके और छक्के के और उनका विकेट बुमराह ने लिया। उसके बाद Delhi Capitals का पांचवा विकेट Delhi Capitals के कुल स्कोर बासठ रन पर गिरा, जो कि पंत के रूप में था। पंत ने दोस्तों आउट होने से पहले चौबीस गेंदों पर इक्कीस रन बनाए दो चौकों की मदद से और इन्हें बुमराह ने एलबीडब्ल्यू आउट किया। दोस्तों, इसके बाद Delhi Capitals का जो छठा विकेट था वो Delhi Capitals के कुल स्कोर तिहत्तर रन पर गिरा, जो कि हर्षल पटेल के रूप में था।
दोस्तों, हर्षल पटेल ने आउट होने से पहले नौ गेंदें खेली, पाँच रन बनाए और उसने अपनी पारी में एक चौका लगाया और इनको एलबीडब्ल्यू आउट किया बुमराह ने। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का जो सातवां विकेट था वो दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर अठहत्तर रन पर गिरा, जो कि हेटमायर के रूप में था। हेटमायर ने दोस्तों आउट होने से पहले तेरह गेंदें खेली और ग्यारह रन बनाए, जिसमें एक चौका शामिल था और इनका विकेट कोल्टर नाइल ने लिया। इसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का आठवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर छियानवे रन पर गिरा, जो कि अश्विन के रूप में था। दोस्तों, अश्विन ने आउट होने से पहले नौ गेंदें खेली और बारह रन बनाए एक छक्के की मदद से और इनका विकेट बोल्ट ने लिया। उसके बाद दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स का नौवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 110 रन पर गिरा, जो कि रबाडा के रूप में था और ये जो विकेट था बीसवीं ओवर की लास्ट गेंद पर गिरा था। रबाडा ने आउट होने से पहले सात गेंदें खेली, बारह रन बनाए और एक छक्का लगाया अपनी पारी में और वो रन आउट हुए बुमराह के द्वारा। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से प्रवीण दुबे तेरह गेंदों पर सात रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में कोई चौका और कोई छक्का नहीं लगाया। इस प्रकार दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने आज बहुत लो स्कोरिंग मैच बनाते हुए बीस ओवरों में नौ विकेट खोकर केवल 110 रन बनाए और मुंबई इंडियंस के सामने जीत के लिए 111 रनों का टारगेट लगा रखा, जो मुंबई इंडियंस ने बड़ी आसानी से चेज भी कर लिया। दोस्तों, आज मुंबई इंडियंस की बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही। उन्होंने हर टाइम दिल्ली कैपिटल्स के ऊपर अपना प्रेशर बनाए रखा, विकेटें झटकते रहे और ना रन रेट को बढ़ने दिया। दोस्तों, मुंबई इंडियंस की तरफ से बोल्ट ने चार ओवर में इक्कीस रन देकर तीन विकेट लिए। कृणाल पांड्या ने तीन ओवर में तेरह रन देकर जीरो विकेट, जयंत यादव ने तीन ओवर में अठारह रन देकर जीरो विकेट, बुमराह ने चार ओवर में सत्रह रन देकर तीन विकेट, कोल्टर नाइल ने दो ओवर में चौदह रन देकर एक विकेट, राहुल चहर ने चार ओवर में चौबीस रन दिए और एक विकेट लिया। और इस प्रकार दिल्ली कैपिटल्स ने मुंबई इंडियंस के सामने जीत के लिए एक सौ ग्यारह रनों का टारगेट रखा, जो मुंबई इंडियंस ने बड़ी आसानी से चेज भी कर लिया। दोस्तों, मुंबई इंडियंस की टीम जब पहले बल्लेबाजी करने पिच पर उतरी तो मुंबई इंडियंस का पहला विकेट मुंबई इंडियंस के कुल स्कोर अड़सठ रन पर गिरा, जो कि डिकॉक के रूप में था। डिकॉक ने आउट होने से पहले अट्ठाईस गेंदों पर छब्बीस रन बनाए दो चौकों की मदद से और वो नोटजे की गेंद पर बोल्ड हुए। दोस्तों, उसके बाद मुंबई इंडियंस का कोई विकेट नहीं गिरा और मुंबई इंडियंस 14.2 ओवर में एक विकेट खोकर ये मैच नौ विकेटों से जीत भी गई। दोस्तों दोस्तों, मुंबई इंडियंस की तरफ से ईशान किशन ने सबसे अच्छी और धुआंधार वाली पारी खेलते हुए सैंतालीस गेंदों पर बहत्तर रन बनाए, वो भी लास्ट तक नॉट आउट रहते हुए, और उन्होंने अपनी पारी में आठ चौके और तीन छक्के लगाए। और उनके साथ सूर्य कुमार यादव ग्यारह गेंदों पर बारह रन बनाकर नॉट आउट रहे लास्ट तक, जिन्होंने अपनी एक पारी में एक चौका लगाया और वो भी लास्ट तक नॉट आउट रहे। इस प्रकार मुंबई इंडियंस की टीम 14.2 ओवर में एक विकेट खोकर 111 रन बना लेती है और ये मैच बड़ी आसानी से नौ विकेटों से जीत जाती है। दोस्तों, आज दिल्ली कैपिटल्स की जैसे बैटिंग में दम नहीं था, ऐसे ही बॉलिंग में कोई दम नहीं था। दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से आर अश्विन ने चार ओवर में अठारह रन देकर जीरो विकेट, कगिसो रबाडा की तरफ से तीन ओवर डाले गए और सत्ताईस रन दिए और जीरो विकेट, अनरिच नोटजे की तरफ से दो पॉइंट दो ओवर में पच्चीस रन देकर एक विकेट, मार्कस स्टोइनिस के रूप में एक ओवर डाला, चार रन दिए और कोई विकेट नहीं। प्रवीण दुबे ने तीन ओवर में उनतीस रन देकर जीरो विकेट लिए। हर्षल पटेल ने एक ओवर में आठ रन देकर जीरो विकेट। इस प्रकार आज का मैच मुंबई इंडियंस ने नौ विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे जो भी क्रिकेटर लवर्स हैं उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और आप हमें कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम जो इतना अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, आज इतनी जल्दी बैटिंग में कैसे हार गई, इतना लो स्कोरिंग में मैच कैसे बनाया दिल्ली कैपिटल्स ने, और ना बॉलिंग में हल्का सा भी उन्होंने संघर्ष किया। जो भी आपके कौन इसके लिए प्लेयर जिम्मेदार है या टीम जिम्मेदार है, जो भी आपके व्यू है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और आप किस प्लेयर को मैन ऑफ द मैच बनाना चाहेंगे इसमें, उसका भी हमें नाम लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।